Farah Khan की मां मेनका ईरानी को अंतिम विदाई देने के लिए पहुंचे बॉलीवुड के काफी सितारे। सोनाली बेंद्रे, अभिषेक बच्चन, ऋतिक रोशन, मलाइका अरोड़ा की मां भी अपनी बेटी के साथ पहुंची। चारों तरफ गम का माहौल है। खबर आ रही है कि Farah Khan के हस्बैंड शिरीष कुंदर भी नहीं हैं उनके साथ इस वक्त। बताया जा रहा है कि वो किसी काम से बाहर गए हुए हैं और नहीं पहुंच सकते Farah Khan की मां के अंतिम संस्कार में। Farah Khan के फैंस ने भी काफ़ी सोच जाहिर किया है और जिस तरीके से Farah Khan ने ये बात कही है कि मेरी माँ मेरे लिए बहुत ज़्यादा अहम थी, आज मैं इस दुनिया में अकेली हो गई हूँ। तो जिस तरीके से Farah Khan का एक मैसेज और था जिसमें उन्होंने कहा था कि मैंने आज से पहले माँ की वो अहमियत नहीं जानी थी जो कि मैंने आज जानी है, जिस पर वो फैंस ने उन्हें कमेंट करके बताया कि फराह जी ये आपका ही हाल नहीं है, काफ़ी ऐसे लोग हैं जो इस तरीके से करते हैं कि जब माँ बाप सामने होते हैं तब उनकी अहमियत नहीं मालूम होती, लेकिन जब वो चले जाते हैं, जब उनका एहसास होता है, उनकी कमी महसूस होती है कि हमारे लिए हमारे माँ बाप क्या थे। Farah Khan ने इस बात को खुद एक्सेप्ट किया है कि मैंने अपनी माँ की अहमियत नहीं जानी, लेकिन आज मालूम चला। वैसे तो वो Farah Khan की माँ अपने बेटे Sajid Khan के साथ रहती थी, बीच बीच में Farah Khan अपनी माँ से मिलने जाती रहती थी। बताया जाता है कि Farah Khan की जो माँ थी तो वो थोड़ा मतलब मजाकिया मूड में ज़्यादा रहती थी और वो मतलब काफ़ी अपने बच्चों पर स्ट्रिक्ट भी थी, लेकिन दिल की बताया जाता बहुत अच्छी थी। ये भी कहा जाता है कि Farah Khan अब बिल्कुल अपनी माँ पर गई हैं, जैसी माँ है वैसी ही बेटी है। Farah Khan को भी कहा जाता है कि काफ़ी स्ट्रिक्ट है, लेकिन कहीं ना कहीं वो रहम दिल भी बहुत ज़्यादा है। Farah Khan ने एक बार कहा था कि मैं स्ट्रिक्ट हूँ, वो क्यों हूँ मगर उस, उस बात को कोई नहीं समझता, लेकिन सब मुझे कहते हैं बहुत गुस्से वाली है, बहुत घमंडी है, लेकिन उसके पीछे क्या रीज़न है वो कोई नहीं जानता। तब उन्होंने बताया कि इसका अगर मैं ऐसा नहीं करूँगी तो वो जिस तरीके से काम करती हैं तो ताकि वो स्ट्रिक्ट रहेंगी तो लोगों के दिल में डर रहेगा, तो वो काम अपना अच्छे से करेंगे। आप देख सकते हैं कि बॉलीवुड की बड़ी बड़ी हस्तियां पहुंची हैं Farah Khan की माँ को अंतिम विदाई देने के लिए। काफ़ी फैंस उनके मगफिरत के लिए दुआएं कर रहे हैं। मेनका ईरानी की उम्र उनहत्तर साल थी। उनहत्तर साल की उम्र में वो इस दुनिया से चली गई। Farah Khan और Sajid Khan की ज़िंदगी में ये काफ़ी दुख का पल है, लेकिन आप देख सकते हैं कि आजकल इस ज़माने में इतनी उम्रें हो कहाँ रही हैं। बहुत किस्मत वाले हैं जो इतने साल जी जाते हैं। Farah Khan की जो एज है, काफ़ी एज में उन्होंने शादी की थी शिरीष कुंदर से, जो कि एक हिंदू फैमिली से हैं। Sajid Khan अभी अकेले हैं। मेनका ईरानी का छोटा सा परिवार है। अब इस छोटे से परिवार में रह गए सिर्फ Sajid Khan और Farah Khan. बताया जाता है कि Farah Khan के मतलब पापा की दूसरी शादी हुई थी, तो उनसे भी उनके बच्चे हैं, लेकिन कभी उनके बारे में ज़्यादा जिक्र नहीं सामने आया है। आखिर क्या सच्चाई है, क्योंकि बॉलीवुड ऐसा छुपा रुस्तम है कि उसमें क्या होता है क्या नहीं चलता पता ही नहीं चलता, कौन क्या कर रहा है।
जब थोड़ी सी बात अगर सामने आती है तब खुलासे होते हैं कि अरे ये हुआ था। तो काफ़ी ऐसे सेलिब्रिटीज़ हैं जिनके सच सामने आए हैं, किसी के दब गए हैं। अब आपसे ज़्यादा चाहते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।